Good evening friends and my dear students, welcome to our channel. मैं rajendra mandloi आपका हमारे चैनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर जो न्यूज़ निकल कर आती है, चाहे वो संविदा शिक्षक वर्ग एक, वर्ग दो या वर्ग तीन से संबंधित हो, या MP board, M P B S C, C B S E की पोस्टपोन एग्जाम से रिलेटेड न्यूज़ हो, तो हम हमारे चैनल के माध्यम से हम प्रोवाइड करने का प्रयास करते हैं। इसी बीच में आज का जो हम वीडियो लेकर आए हैं, ये वीडियो लेकर आए हैं संविदा शिक्षक वर्ग एक और वर्ग दो की जो नियुक्ति होनी है उससे संबंधित न्यूज़ हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आ रही है कि अगले माह होगी तैंतीस हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति, अगले माह मीन्स जून में। तो यदि ऐसा होता है तो लाखों उम्मीदवार जिन्होंने काफ़ी लंबे समय से उन्होंने तैयारी की और लगभग सात या आठ साल बाद एग्ज़ाम हुई और उसका भी अभी कोई अता पता नहीं है कि कब नियुक्ति होगी। तो ये न्यूज़ यदि चरितार्थ होती है, सही होती है कि अगले माह यदि नियुक्ति होती है तो स्कूल का स्तर और साथ ही बहुत से उम्मीदवारों का भविष्य जो इस पर टिका हुआ है वह भी सुधरने की पूरी पूरी संभावना है। तो उम्मीद करते हैं कि ऐसा होगा, लेकिन फिलहाल इस न्यूज़ को हम डिटेल में पढ़ने का प्रयास करते हैं। चलिए, प्रदेश के सरकारी स्कूलों को जल्द ही तैंतीस हज़ार नए शिक्षक मिलने वाले हैं। गुड न्यूज़ है सभी के लिए, बधाई हो। तीन दिन पहले एमपी ऑनलाइन ने लिखित परीक्षा में सफल उम्मीदवारों की लिस्ट अपलोड कर दी थी। ठीक है, इसको पहले हटा लिया गया था और शाम तक फिर अपलोड कर दिया गया था। हमारे चैनल के माध्यम से हमने वो न्यूज़ भी आप तक पहुंचाई थी। आला अधिकारियों के अनुसार चयनित उम्मीदवारों की उम्मीदवारों की नियुक्ति होने से स्कूलों में न सिर्फ पढ़ाई का स्तर सुधरेगा बल्कि रिजल्ट भी बेहतर होने की उम्मीद है। कहने का तात्पर्य यह है कि जो अगला सत्र जो चालू चालू होने वाला है, वैसे तो ये पंद्रह जून से स्टार्ट हो जाता है और इस वर्ष तो ये अप्रैल में ही स्टार्ट होने वाला था, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण अभी तक ये खुलासा नहीं हुआ है कि कब से स्कूल स्टार्ट होगा। हालांकि ऑनलाइन टीचिंग का काम अभी चल रहा है। डीबी स्टार भोपाल ग्वालियर नई दुनिया का पेपर है ये, इसकी न्यूज़ है। तो हम जो हेडलाइन हेडलाइन है वो पढ़ते हैं, बाकी आप डिटेल में आप खुद भी पढ़ लेना है ना। दो हज़ार अट्ठारह में देखिए, दो हज़ार अट्ठारह रिक्त पदों के लिए परीक्षा हुई थी जिसमें दस लाख से अधिक उम्मीदवार शामिल हुए थे, ये हम सभी को मालूम है। अगला है, तैंतीस हज़ार पद रिक्त हैं प्रदेश के हायर सेकेंडरी और हाई स्कूल में, मतलब वर्ग एक और वर्ग दो की बात ये कर रहे हैं। अगला है, शेड्यूल जो था उस शेड्यूल के अनुसार बीस अप्रैल को होना थी प्रक्रिया। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की ये बात कर रहे हैं क्योंकि चॉइस फिलिंग तो हो चुकी है, अब डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम बचा था तो वो होना था बीस अप्रैल को होना था, लेकिन अभी उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो चलिए डिटेल में पढ़ते हैं इसको। पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन बीस अप्रैल को होने थे, लेकिन लॉकडाउन के कारण प्रक्रिया नहीं हो पाई। इसी बीच एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट से चयनित आवेदकों की सूची हटा ली गई थी, अभी दो दिन पहले की बात है, जिसमें आवेदक घबरा गए थे कि कहीं उनकी नियुक्ति ना अटक जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और वापस से उसको अपलोड कर दिया गया। लंबे समय बाद हुई है परीक्षा। मध्य प्रदेश में वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह में प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड, उस समय वह व्यापम थी, ने वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन की शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित की थी। इस भर्ती के बाद अगले पाँच साल कोई परीक्षा नहीं हो पाई। फिर वर्ष 2018 में भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ, जिसमें भी अभी दो साल होने को है है ना। ऐसा इसमें नहीं लिखा है, मैं मेरे हिसाब से बता रहा हूँ। अगला है, सात जून तक स्कूल बंद, सोशल डिस्टेंसिंग के लिए प्लान। देखिए, मध्य प्रदेश के सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में एक मई से सात जून 2020 तक ग्रीष्मकालीन अवकाश घोषित कर दिया गया है। स्कूल शिक्षा विभाग के अफसरों के अनुसार सात जून से शिक्षकों को स्कूल आना है, जिससे क्लास में बच्चों के बैठने की व्यवस्था बनाई जा सके। अफसरों के अनुसार अभी कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए प्लान फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन यह तय है कि क्लासेस में बच्चों की संख्या निर्धारित की जाएगी। जगह कम होने पर रोस्टर के आधार पर बच्चों को स्कूल बुलाया जाएगा। इसी के साथ मास्क, सैनिटाइजर की व्यवस्था स्कूलों में, स्कूलों को करनी होगी तथा लक्षणों के आधार पर बच्चों को अवकाश देना होगा। ठीक है, अब लास्ट जो है वो हम पढ़ लेते हैं। लॉकडाउन खुलने पर होगी प्रक्रिया शुरू, क्योंकि हमारे लिए यही इंपॉर्टेंट है कि जल्द से जल्द ये प्रक्रिया शुरू हो और नए शिक्षकों की भर्ती हो। लॉकडाउन खुलने पर प्रक्रिया शुरू। लॉकडाउन खुलने के बाद ही शिक्षकों के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम शुरू किया जाएगा। एमपी ऑनलाइन में चयनित आवेदकों की लिस्ट अपलोड कर दी गई है। शिक्षकों की भर्ती से प्रदेश सरकारी स्कूलों में खाली पड़ी पोस्ट भर सकेंगी, वहीं स्टूडेंट्स को नए सत्र से और भी बेहतर शिक्षा मिल सकेगी, क्योंकि नए शिक्षक होंगे तो नए स्तर से फिर शिक्षा का विकास भी होगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं कि ये न्यूज़ जो है ये बिल्कुल ऑथेंटिक हो, सही हो और अकॉर्डिंग टू द न्यूज़ प्रक्रिया चालू हो। हम भी ऐसी कामना करते हैं, आप भी ऐसी कामना करें और संक्रमण से हम सब बचें, आप बचें, हमारे परिवार और हमारे सदस्य और हमारा देश और संपूर्ण संसार भी बचे। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें और हमारे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, अपना ध्यान रखें, अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें। Thank you very much.